नमस्कार दोस्तों, 20 जनवरी 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज है, बस एक छोटा सा आपको रिकैप दे देता हूं। भाई जो कोविड डेथ्स हुई हैं उसके रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट अब खुद इंटरवीन कर रहा है लोगों को मदद प्रोवाइड करने के लिए। फिर आईएएस के कैडर के जो रूल चेंजेस हो रहे हैं इसके बारे में बात करेंगे। हालांकि आईएएस कैडर के रूल चेंजेस के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई है, कल ही अपलोड की है, उसका रेफरेंस भी मैं आपको यहाँ पे दे दूंगा। फिर आरपी 2041 ये क्या है, रीजनल प्लान 2041 का, ये हरियाणा में इंप्लीमेंट हो रहा है और अरावली का जो इलाका है हरियाणा के अंदर वो इससे सीवियरली इफेक्ट हो सकता है, इंपैक्ट हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर महाराष्ट्र के अंदर पंचायत इलेक्शन में जब महाराष्ट्र की सरकार ने ओबीसी रिजर्वेशन को लागू किया तो सुप्रीम कोर्ट ने उस रिजर्वेशन को रोक दिया और सुप्रीम कोर्ट ने एक मतलब एक टेस्ट इंपोज किया जिसका नाम था ट्रिपल टेस्ट, तो इस टेस्ट के बारे में बात करेंगे। फिर तालिबान के प्राइम मिनिस्टर यहां पे मुस्लिम नेशन से रिकॉग्निशन की बात कर रहे हैं, किस बेसिस पे बात कर रहे हैं इसको देखेंगे। फिर ईस्टर्न Swamp deer की पॉपुलेशन में एक डिप देखने को मिल रहा है काजीरंगा नेशनल पार्क में, ये पर्टिकुलर एनवायरमेंटल न्यूज डिस्कस करेंगे। Green fuels including green hydrogen, इसके बारे में एक न्यूज निकल के आ रही है, इसको देखेंगे। और जो साउथ एशिया यूनिवर्सिटी है जो कि दिल्ली में इस समय पर ऑपरेट कर रही है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, एक तो इसका जो हेड है, जिसे वाइस चांसलर है, वो दो साल से अपॉइंट नहीं हुआ है। दूसरा, इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी का एक परमानेंट वर्किंग बिल्डिंग नहीं बनी है, तो ये कुछ इश्यूज है जिसको लेके यहाँ पे न्यूज निकल के आई है, इसको देखेंगे। तो इतनी न्यूज़ हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चैनल मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं हमको किसने किसने ज्वाइन किया है। तो प्रकाश नेलातुरी ने हमको ज्वाइन किया, प्रकाश नेलातुरी का ये सेकंड मंथ है मेंबर, welcome back Prakash. Jagriti के ने हमको ज्वाइन किया है, रक्षांधा रावत ने हमको ज्वाइन किया है, then Abhijit Singh ने हमको ज्वाइन किया, अभिजीत सिंह का ये सेकंड मंथ है मेंबर, welcome back Abhijit. Debarati Ghosh ने हमको ज्वाइन किया, देवरती का भी सेकंड मंथ है member, welcome back Debarati. Then Pandor Umang ने हमको ज्वाइन किया है, वैभवी अग्निहोत्री ने हमको ज्वाइन किया है। Then next Gunabhinandan Reddy ने हमको ज्वाइन किया है, मयूर पाल ने हमको ज्वाइन किया है, देवांशी पांडे ने हमको ज्वाइन किया है। फिर नेक्स्ट अमीरुल एहसान ने हमको ज्वाइन किया है, अमीरुल एहसान का ये थर्ड मंथ है member, welcome back Amirul, thank you so much for joining again. And Siddhant Nishad ने हमको ज्वाइन किया। तो Siddhant Nishad, Amirul Ehsan third month as member, Devanshi Pandey, Mayur Pal, Gunabhinandan Reddy, Vaibhavi Agnihotri, Pandor Umang, Debarati Ghosh second month as a member, Abhijeet Singh second month as a member, Rakshanda Rawat, Jagrati K, And Prakash Nelaturi second month as a member. Special thanks to Prakash Nelaturi, Abhijit Singh, Devarati Ghosh, Amirul Ehsan. जो लोग रिकरेंटली ज्वाइन कर रहे हैं, they are specifically very very helpful. So welcome back guys and girls to my channel as a member. Thank you so much for the consistent support. Thank you so much for being a member. Memberships थोड़ा अलग से हेल्पफुल होती हैं, इसलिए मैं यहाँ पे इतना टाइम देता हूँ। उसका रीजन ये है कि देखिए, कोई पेड कोर्स तो मैं चला नहीं रहा हूँ, so that's why I welcome all my members. थोड़ा सा डिले हो सकता है welcome करने में, जैसे और भी बहुत सारे मेंबर्स हैं, लेकिन मैं धीरे धीरे करके डेली डेली बेसिस पे welcome करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपनी पहली न्यूज पे, Covid deaths, SC to steer payments. देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भैया Covid19 से रिलेटेड जिन लोगों की भी मृत्यु हुई है उनको रिलेटिव्स को और उनके डिपेंडेंट को जो हर्जाना देने की बात सुप्रीम कोर्ट ने बोली है उसको अब सुप्रीम कोर्ट खुद मॉनिटर करेगा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को ऐसा पता चल रहा है कि कुछ राज्य की सरकारें ये हर्जाना देने में ढिलाई बरत रही हैं। एक सुप्रीम कोर्ट की bench of justices M R Shah और संजीव खन्ना की मिली और इन्होंने बताया कि बहुत सारे स्टेट्स में जिन फैमिलीज में Covid19 से रिलेटेड लोगों की मृत्यु हुई है, वहां पे जिस पर्सन की मृत्यु हुई है वो सोल ब्रेड विनर था, उस पर्टिकुलर फैमिली को पैसों की जरूरत है, जो कि इकोनॉमिकली चैलेंज्ड है बहुत सी फैमिलीज। ऐसे समय पे कोर्ट ने जो पचास हजार रुपए एक्स ग्राशिया पेमेंट देने की बात की गई है हर Covid19 पेशेंट के डिपेंडेंस को, वो तुरंत एग्जीक्यूट होना चाहिए, बट राज्य की सरकारें एग्जीक्यूट नहीं कर रही हैं। तो यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट्स को बोला है कि भाई पैंडेमिक के समय पे जो बच्चे ऑर्फन हुए हैं, जिनकी details Bal Swaraj portal of the National Commission for Protection of Child Rights पे अपलोडेड है, उनको आप इमीडिएट बेसिस पे पचास हजार रुपए अवेलेबल करवाइए। National Commission for Protection of Child Rights ने बड़ा जबरदस्त काम किया है, अपने बाल स्वराज पोर्टल के थ्रू ओवरऑल उन बच्चों की इंफॉर्मेशन सरकार को अवेलेबल करवाई है जिनके एक पेरेंट की या दोनों पेरेंट्स की मृत्यु हो गई है, वो ऑर्फन हो गए हैं इस ओवरऑल पेंडेमिक के समय पे। तो पचास हजार रुपए देखिए, कोई आप कह लो ऐसी घुट्टी नहीं है, कोई ऐसा सॉल्यूशन नहीं है कि पचास हजार रुपए मिल जाएगा तो इन बच्चों की जिंदगी कट जाएगी, लेकिन थोड़ा रिलीफ तो मिल जाएगा। वो थोड़ा रिलीफ तो कम से कम दो बच्चों को, समझ गए बात को। तो ये बताया गया यहाँ पे। फिर सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस शाह ने लॉयर्स को सीधे सीधे बताया कि भाई अब हम डायरेक्टली स्टेप इन करेंगे और इस बात को इंश्योर करेंगे कि राज्य की सरकारें उन लोगों को पेमेंट कर रही हों जिनके Covid19 की वजह से सोल ब्रेड विनर्स मरे हैं और फैमिली को इमीडिएट हेल्प की जरूरत है। और इसके लिए यहां पे सुप्रीम कोर्ट अब मदद लेगी जो स्टेट के लेवल पे लीगल सर्विसेज अथॉरिटी होती है और डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे जो डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी होती है ना, एक होती है S L S A state legal services authority, एक होती है D L S A district legal services authority. इन दोनों की मदद से एज एन ओम्बुड्समैन इनको बना के डिस्ट्रिक्ट और स्टेट के लेवल पे जिन लोगों को भी Covid19 का हर्जाना मिलना चाहिए था उनको मिले, इस बात को इंश्योर करेगी। इन लीगल सर्विसेज अथॉरिटी की मदद से 2021 में जब गुजरात में अर्थक्वेक आया था उस समय पे भी हाई कोर्ट ने जो भी जरूरतमंद लोग थे उनको कंपनसेशन दिलवाया था। यहां पे Covid19 के पैंडेमिक में भी इन्हीं लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का प्रयोग किया जाएगा।
ठीक है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट एक और वजह से इंटरवीन कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट इस वजह से इंटरवीन कर रहा है कि भाई बहुत से राज्य ऐसे हैं जहां पे जो डेथ रजिस्टर्ड हुई है वो ज्यादा है और जो कंपनसेशन की एप्लीकेशंस आई हैं वो कम है। तो ऐसे केसेस में ओवरऑल यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का इंटरवीन होना जरूरी हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स में देखोगे कि एप्लीकेशंस ज्यादा आई और उसको प्रोसेस कम किया गया। जैसे फॉर एग्जांपल आंध्र प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी ने बताया है कि आंध्र प्रदेश के अंदर 49,292 एप्लीकेशंस आई हैं Covid19 के हर्जाने की, जिसमें से 31,000 को एलिजिबल पाया गया। तो यहाँ पे बहुत जरूरी हो जाता है सुप्रीम कोर्ट के लिए इंटरवीन करके देखना कि ये जो अट्ठारह हजार दो सौ बानवे एप्लीकेशंस को रिजेक्ट किया आंध्र प्रदेश ने, ये कौन से बेसिस पे किया, कहीं इसमें कोई डिजर्विंग बंदा तो नहीं है। फिर बिहार में दस हजार क्लेम्स है कंपनसेशन के, गुजरात में चार हजार क्लेम्स है कंपनसेशन के। अब बिहार और गुजरात में मौतें ज्यादा हुई हैं, कंपनसेशन के क्लेम्स कम क्यों आ रहे हैं? केरला में सत्ताईस हजार क्लेम्स आए हैं कंपनसेशन के, जबकि डेथ हुई है फोर्टी नाइन थाउजेंड। ठीक है, तो इन स्टेट्स में जब डेथ ज्यादा हुई है तो कंपनसेशन कम क्लेम कम क्यों आ रहा है और वो कम कंपनसेशन क्लेम रिजेक्ट क्यों हो रहे हैं? तो इस चीज को देखने के लिए सुप्रीम कोर्ट खुद यहां पे अब इन्वॉल्व हो रही है। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी। वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना दोस्तों, अगर आप भूल गए हो। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। दोनों ही चीजों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, if possible please click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। Next, state way options on IAS cadre rule changes. देखिए, इसके लिए ये पर्टिकुलर वीडियो मैं कल ही बना के आपके लिए अपलोड कर चुका हूं। आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देखो, आपको काफी हद तक आइडिया लग जाएगा कि ये जो आईएएस का डेपुटेशन होता है स्टेट गवर्नमेंट में कैसे अलॉट होते हैं, उसके बाद स्टेट से वो सेंटर में कैसे जाते हैं। तो ये न्यूज में आपको काफी कुछ मिलेगा। थोड़ा और यहाँ पे एडिशनल इंफॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूं। यूनियन गवर्नमेंट का प्लान यहाँ पे यह है कि आईएएस और आईपीएस के ट्रांसफर को लेके, ट्रांसफर स्टेट में पोस्टिंग नहीं, समझिए स्टेट के अंदर एक आईएएस की और आईपीएस की पोस्टिंग कहां होगी वो राज्य की सरकार ही डिसाइड करेगी। यहां पे ट्रांसफर की बात इस कंटेक्स्ट में हो रही है कि एक स्टेट के अंदर जो आईएएस पोस्टेड है तो उसको केंद्र में डेप्यूटेशन जब आना होगा तो वो यूनियन गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। जब तक कोई आईएएस ऑफिसर राज्य की सरकार के अंदर काम कर रहा है, राज्य की सरकार के अंदर कौन सी पोस्ट पे काम करेगा वो राज्य की सरकार ही डिसाइड करेगी, उसमें केंद्र की सरकार इंटरवीन नहीं कर रही है, याद रखिएगा। यहां पे आईएएस और आईपीएस को राज्य के काडर से सेंट्रल डेप्यूटेशन पे, केंद्र की सरकार में डेप्यूटेशन पे लाने की बात हो रही है। और पहले क्या होता था कि अगर किसी राज्य की सरकार से किसी आईएएस या आईपीएस ऑफिसर को केंद्र में लाना है तो राज्य की सरकार का एनओसी मैंडेटरी था। अब यहां पे केंद्र की सरकार कह रही है कि एनओसी मैंडेटरी नहीं होगा। Department of personnel and training, जो कि डायरेक्ट प्रधानमंत्री के अंदर काम करता है, इसने राज्य की सरकारों के चीफ सेक्रेटरी को चिट्ठी लिखी और बोला कि हम प्रपोज कर रहे हैं कि हम rule six of the Indian Administrative Service cadre rules 1954 को अमेंड करें।
और इसमें चार चेंजेस करने की बात की जा रही है। वो चार चेंजेस क्या है अभी मैं आपको बताता हूं। लेटर यहां पे क्यों लिखा गया है? तो भैया ऑल इंडिया सर्विसेज के ऑफिसर्स का जो वर्किंग स्ट्रेंथ है केंद्र की सरकार के डेप्यूटेशन के अंदर वो बहुत कम है, ऐसा यहां पे बोलना है केंद्र की सरकार का। केंद्र की सरकार का एक और बात बोलना है कि भाई कुछ राज्य के ऑफिसर राज्य में काम करते रहते हैं, वो केंद्र में आते नहीं। जैसे कि department of personnel and training ने वेस्ट बंगाल के चीफ सेक्रेटरी अलपन बंदोपाध्याय को बोला कि तुम केंद्र में रिपोर्ट करो। अलपन बंदोपाध्याय ममता बनर्जी जी के बहुत खास आदमी थे। अब ममता बनर्जी जी की बन नहीं रही थी मोदी जी से, तो जब साइक्लोन यास आया था उस समय पे मोदी जी गए थे वेस्ट बंगाल, तो ममता बनर्जी जी मोदी जी से मिलने तक नहीं आई। इस बात पे शायद नाराज हो गए सेंटर के लोग वेस्ट बंगाल की सरकार से, और अलपन बंदोपाध्याय को बोला गया कि तुम केंद्र में रिपोर्ट करो। ममता बनर्जी जी ने रिपोर्ट करने से मना कर दिया। तो यहां पे एक बहस सी शुरू हुई, एक इशू शुरू हो गया। इशू ये था कि भाई केंद्र की सरकार के अंदर काम करने वाले जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, जब ये राज्य में काम करते हैं तो राज्य की सरकार कंट्रोल के अंदर रहते हैं, तो केंद्र में डेप्यूटेशन इनका किस हिसाब से होगा और किस हद तक राज्य की सरकार इनके डेप्यूटेशन को रोक सकती है। डीओपीटी अपना लॉजिक यहां कैसे दे रहा है? डीओपीटी बोल रहा है कि देखिए भाई, अगर आप बिहार के आईएएस ऑफिसर्स देखो तो बिहार में 248 आईएएस ऑफिसर्स हैं, जिसमें से केंद्र की डेप्यूटेशन पे केवल 32 है। उड़ीसा में 180 आईएएस ऑफिसर्स हैं, जिसमें केंद्र की डेप्यूटेशन पे केवल 25 है। केरला में 125 आईएएस ऑफिसर हैं, केंद्र की डेप्यूटेशन पे 20। तमिलनाडु में 322 आईएएस ऑफिसर है, केंद्र की डेप्यूटेशन पे 20। उत्तर प्रदेश में 536 आईएएस ऑफिसर हैं, केंद्र की डेप्यूटेशन पे केवल 32 है। तो overall total number of IAS officers जो कि एक काडर में काम कर रहे हैं और उनका एक प्रपोर्शन जो कि सेंटर में डेप्यूटेशन में है वो प्रपोर्शन बहुत कम है। इस प्रपोर्शन को यहाँ केंद्र की सरकार बढ़ाना चाहती है, क्योंकि केंद्र की सरकार में बहुत सी सीटें खाली पड़ी हुई हैं। अब सवाल उठता है तो कितनी सीटें खाली पड़ी हुई हैं? तो भैया दिसंबर 2020 में एक लेटर भेजा था डीओपीटी ने राज्य की सरकारों को और बोला था कि भैया सेंट्रल स्टाफिंग स्कीम में जो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल की पोस्टें हैं वहां पे आप कह लो कि 40% वैकेंसी, 390 पोस्टें खाली पड़ी हैं और इनमें वही आईएएस ऑफिसर्स काम कर सकते हैं जिनकी कम से कम 19 साल का एक्सपीरियंस हो। और लगभग 60%, 540 सीटें डेप्यूटी सेक्रेटरी के लेवल की खाली पड़ी हैं, जहां डेप्यूटी सेक्रेटरी मतलब जिसने कम से कम 9 साल की सर्विस की हो एज एन आईएएस ऑफिसर, और डायरेक्टर जिसने कम से कम 14 साल की सर्विस की हो एज एन आईएएस ऑफिसर। तो ऐसी बहुत सी सीटें केंद्र में खाली पड़ी हैं। अब ये भरेंगे कब? जब राज्य की सरकार से ऑफिसर्स डेप्यूटेशन पे आएंगे। राज्य की सरकार क्या बोलती है कि भाई हमारे यहाँ पे खुद ही आईएएस ऑफिसर कम है, तो जब हमारे यहाँ पे आईएएस ऑफिसर कम है तो भाई हम अपने काम के लिए रखें कि आपके केंद्र के डेप्यूटेशन के लिए दे दें। केंद्र बोल रहा है कि तुम्हारे पास पीसीएस ऑफिसर तो है, तुम उनसे काम चला लो, थोड़े आईएएस हमको ज्यादा दे दो। तो ये एक बहस सी चल रही है यहाँ पे।
अभी तक क्या होता था कि केंद्र की सरकार से अगर किसी आईएएस को सेंट्रल डेपुटेशन पे बुलाना है, सॉरी राज्य की सरकार से अगर किसी आईएएस को सेंट्रल डेपुटेशन पे बुलाना है तो राज्य की सरकार का नो ऑब्जेक्शन लगता था, एनओसी लगता था। लेकिन अब केंद्र की सरकार बोल रही है कि नए नियम लागू होने के बाद अगर केंद्र की सरकार ने राज्य की सरकार को बोला है कि ये ऑफिसर हमारे पास भेजो, तो राज्य की सरकार को स्पेसिफाइड टाइम में भेजना होगा और अगर नहीं भेजती है तो ऑटोमेटिकली वो ऑफिसर स्टैंड रिलीव्ड हो जाएगा, मतलब उसको राज्य की सरकार की एनओसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी के एग्जिस्टिंग नॉर्म्स के हिसाब से ऑल इंडिया सर्विसेज में, इंडियन पुलिस सर्विसेज में, आईएएस में, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में एक राज्य की सरकार के टोटल कैडर का मैक्सिमम 40% केंद्र में जा सकता है, लेकिन बहुत कम जा रहा है। आप देखिए यूपी में 536 आईएएस ऑफिसर गए कितने, 32%, मतलब 10% से भी कम, लगभग 6-7%। तमिलनाडु में 322 ऑफिसर गए कितने केंद्र में, 20। तो कुल मिला के 40% तो दूर, बहुत ही कम आईएएस ऑफिसर्स राज्य की कैडर के केंद्र के डेपुटेशन में काम कर रहे हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि भाई केंद्र में आईएएस ऑफिसर्स की कमी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ पे पहली बात तो इन चेंजेस में यह प्रपोज की जा रही है कि केंद्र की सरकार राज्य की सरकार के साथ बैठ के यह पहले पता करने की कोशिश करेगी कि भाई कितने ऑफिसर्स एक राज्य की सरकार के केंद्र में डिप्यूट होंगे, पहली चीज। दूसरी चीज कि मान लीजिए किसी पर्टिकुलर आईएएस ऑफिसर को केंद्र की सरकार राज्य से अपने यहाँ बुलाती है, तो राज्य की सरकार को एक स्पेसिफाइड टाइम लिमिट में उसको भेजना होगा, अगर वो नहीं भेजेगी तो ऑटोमेटिकली स्टैंड रिलीव हो जाएगा। तीसरी चीज कि भाई पब्लिक इंटरेस्ट में राज्य की सरकार के काडर ऑफिसर्स को केंद्र की सरकार में डेपुटेशन पे बुलाया जा सकता है। तो ये कुछ चीजें यहाँ पे बताई जा रही है, ये प्रपोजल्स हैं अभी ये, इनके ऊपर फाइनल ठप्पा नहीं लगा है, लेकिन जनवरी के एंड में जो सेशन शुरू होने वाला है पार्लियामेंट का, उसमें कुछ इस प्रकार की चीजें हो सकती है। जो कि आपको पता है 1 फरवरी को बजट पेश होता है, तो बजट सेशन आएगा। अब बजट सेशन के दौरान इस प्रकार का कोई नियम कानून पार्लियामेंट से पास करा सकती है केंद्र सरकार। इसमें डेफिनेटली लड़ाई होने वाली है, क्योंकि राज्य में काम करने वाले आईएएस की जरूरत राज्य की सरकारों को भी है और उनकी डेपुटेशन के ऊपर अगर राज्य की सरकार की बिल्कुल ही नहीं चली तो प्रॉब्लम। क्योंकि देखिए राज्यों में बहुत सारे ऐसे हाई लेवल के आला आईएएस ऑफिसर्स हैं जो कि राज्य की सरकार की मदद करते हैं पॉलिसी बनाने में, इंप्लीमेंट करने में। अब एकदम से एक इंपॉर्टेंट आईएएस ऑफिसर को केंद्र की सरकार अगर केंद्र में बुला लेता है तो राज्य की सरकारों को प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए ममता बनर्जी जी ओपनली यहाँ पे इस स्टेप को प्रोटेस्ट कर रही हैं। जीएस पेपर 2 में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है आपकी RP 2041 can spell doom for Aravallis in Haryana. अब ये क्या चीज है, देखिए गुरुग्राम और फरीदाबाद ये दोनों पड़ते हैं हरियाणा में। अब हरियाणा में बहुत से फॉरेस्ट हैं, कुछ अरावलीज का हिस्सा भी आपका हरियाणा में पहुँचता है। अब जो रीजनल प्लान था 2021 का, तो उसके अंदर था नेशनल कंजर्वेशन जोन। ये था आपका हरियाणा का ही प्लान है, regional plan 2021 national conservation zone, ठीक है। अब एक नया प्लान यहाँ पे निकाला जा रहा है जिसको बोला जा रहा है DRP 2041, draft regional plan 2041।
अब यहाँ पे ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 और रीजनल प्लान 2021 इसमें कुछ चेंजेस हुए हैं। Regional plan 2021 national conservation zone को आइडेंटिफाई करता था, ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 नेचुरल जोन को आइडेंटिफाई करता है। मतलब natural conservation zone natural zone में बदल चुका है और इनकी डेफिनेशंस में बहुत सारी चीजें एक्सक्लूड हो गई हैं। नेचुरल जोन को DRP 2041 में बताया गया zone comprising any natural features such as mountains, hills, rivers, water bodies created by action of nature. अच्छा, आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होगे सर क्या है ये रीजनल प्लान, क्या है ये DRP ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041, ये रीजनल प्लान 2021 क्या है? तो समझिए, नेशनल कैपिटल रीजन के आसपास के डेवलपमेंट के लिए रीजनल प्लान बनाए गए। अब नेशनल कैपिटल रीजन में केवल हरियाणा तो आता नहीं, हरियाणा भी आता है, दिल्ली भी आता है, तो जो जो भी प्लेयर्स यहाँ पे आते हैं उन सब की सरकारें मिलजुल के प्लान बनाती हैं। तो केंद्र की सरकार और हरियाणा की सरकार दोनों ने मिलकर ही रीजनल प्लान बनाया होगा 2021 का, और दोनों ने ही मिलकर यहाँ पे DRP 2041 की बात की है। अब रीजनल प्लान 2021 में था नेशनल कंजर्वेशन जोन, और इस नेशनल कंजर्वेशन जोन के अंदर जो आपके नेचुरल चीजें हैं उनको प्रोटेक्शन ज्यादा थी, और जो ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 2041 आ रहा है उसके अंदर ही जो नेचुरल जोन की परिभाषा निकल के आ रही है, यहाँ पे प्रोटेक्शन को थोड़ा घटा दिया गया है। कैसे घटा दिया गया है देखते हैं। नए नेशनल ये नए ड्राफ्ट रीजनल प्लान में जो नेचुरल जोन है इसकी डेफिनेशन को ट्वीक किया गया है, रिस्ट्रिक्ट किया गया है और बहुत सारी चीजों को प्रोटेक्शन को यहाँ से हटा दिया गया है। बहुत सारी चीजों को प्रोटेक्शन जो सर्टेन एक्ट्स में है और लैंड रिकॉर्ड्स में उन्हीं को प्रोटेक्शन दी गई है, बहुत सारी चीजें यहाँ पे प्रोटेक्टेड नहीं है। कौन कौन सी चीजें प्रोटेक्टेड नहीं है? तो इन्वायरमेंटलिस्ट का यह बोलना है कि बहुत सारे फॉरेस्ट जो कि गुरुग्राम और फरीदाबाद में आते हैं, ठीक है ना, ये प्रोटेक्टेड जोन से बाहर निकल जाएँगे DRP 2041 की डेफिनेशन के हिसाब से। जैसे कि अरावली का बहुत सा हिल इलाका जो कि हरियाणा में पड़ता है, ये किसी भी एक्ट के अंदर नोटिफाइड नहीं है, ये सिर्फ रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में मेंशन्ड है। अब चूँकि ये रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में मेंशन है, किसी एक्ट के अंदर नोटिफाइड नहीं, तो किसी एक्ट के अंदर प्रोटेक्टेड नहीं है, और एक्ट के अंदर प्रोटेक्टेड नहीं है तो फिर वो DRP 2041 के अंदर भी प्रोटेक्टेड नहीं है। क्योंकि हरियाणा के इन हिल इलाकों को गैर मुमकिन पहाड़, अनकल्टिवेबल वेस्टलैंड और भूड, सैंडी फुटहिल बोला गया है, और इन दोनों ही चीजों को DRP 2041 में कोई भी प्रोटेक्शन नहीं दी जा रही है। तो DRP 2041 के हिसाब से इन इलाकों में कोई भी डेवलपमेंट हो सकता है। फिर यमुना और हिंडन जैसी नदी किस हद तक प्रोटेक्टेड होंगी DRP 2041 में, इसके बारे में कोई क्लियर कट क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है ना भाई। नेचुरल जोन जो आइडेंटिफाई किया जा रहा है DRP 2041 के अंदर, इसमें बहुत से नेचुरल फीचर्स यहाँ पे एक्सक्लूड हो रहे हैं।
और ये जो आपका ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 निकल के आ रहा है, हरियाणा सरकार ने रिसेंटली बनाया था पंजाब लैंड प्रिजर्वेशन एक्ट 2041, इसको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने पास भी कर दिया है, हरियाणा के गवर्नर ने अप्रूव भी कर दिया है। तो अगर PLPA Punjab land preservation act जो कि हरियाणा सरकार का है और ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 को मिला के देखो तो चीजें थोड़ी खतरनाक हो जाती हैं और इस खतरनाक चीजों का इंपैक्ट गुरुग्राम और फरीदाबाद पे पड़ेगा। जैसे फरीदाबाद के अंदर चौहत्तर हजार हेक्टेयर्स जो कि इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल सेंसिटिव इलाका है, तो अभी के लिए नेचुरल कंजर्वेशन जोन जो कि रीजनल प्लान 2021 के हिसाब से है, इसके अंदर 11,700 हेक्टेयर्स कंजर्व्ड है, लेकिन पीएलपीए के हिसाब से केवल 178 हेक्टेयर कंजर्व्ड होगा, बाकी पूरा का पूरा एक्सप्लॉइटेड कैटेगरी में चला जाएगा। तो मतलब नया जो पीएलपीए निकल के आ रहा है, ध्यान दीजिएगा, नया जो पीएलपीए हरियाणा की सरकार ने बनाया है, अगर इसको आप ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 के साथ मिला के देखते हो तो अब तक फरीदाबाद के अंदर जो 11,700 हेक्टेयर्स नेचुरली कंजर्व था जिसके ऊपर हम डेवलपमेंट नहीं कर सकते थे, अब केवल 178 हेक्टेयर्स रिजर्व फॉरेस्ट कैटेगरी में आएगा, बाकी पूरा का पूरा एक्सप्लॉइट हो सकता है। और कुछ ऐसे ही स्टैटिस्टिक्स गुरुग्राम में निकल के आते हैं, मतलब नए DRP 2041 के हिसाब से ज्यादा इलाकों में एक्सप्लॉयटेशन करी जा सकती है, इस बात से डर रहे हैं आपके एनवायरमेंटलिस्ट, ठीक है ना। फिर भाई नेचुरल इकोसिस्टम्स को खतरा पहुँच सकता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो वेटलैंड रूल्स है, कियोलादियो नेशनल पार्क की बात कर लीजिए, अरावली बायोडाइवर्सिटी गुरुग्राम की बात कर लीजिए, एफॉरेस्टेशन जैन्स की बात कर लीजिए, ये सब भी खतरे में आ जाएँगे। प्लस बहुत सारे नेचुरल एरियाज ऐसे हैं जिनको अभी भी लैंड रिकॉर्ड्स में नोटिफाई किया जा रहा है, बट अब तक वो लैंड रिकॉर्ड्स में नोटिफाई नहीं हुए। और अगर DRP 2041 इंप्लीमेंट हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है इन नेचुरल एरियाज का भी एक्सप्लॉयटेशन होने लगेगा, ठीक है। फिर रीजनल प्लान 2021 के हिसाब से यमुना, गंगा, काली, हिंडन, साहिबी, इनकी ट्रिब्यूटरीज, इनके फ्लड प्लेन्स, इनके फ्लड प्लेन्स इलाके, ये सब समझिए, ये सब भाई ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 से एक्सक्लूडेड है। ये रीजनल प्लान 2021 में थे तो यमुना, गंगा, काली, हिंडन, सहीबी की जो भी ट्रिब्यूटरीज, इनके जो भी फ्लड प्लेन्स है, ये रीजनल प्लान 2021 में प्रोटेक्टेड थे, पर ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 में प्रोटेक्टेड नहीं है। और किसी एक नदी के अगर आप फ्लड प्लेन को थ्रेटन कर देते हो, उस नदी के फ्लो को थ्रेटन कर देते हो, तो पूरी की पूरी रिवरीन बायोडाइवर्सिटी के ऊपर खतरा हो जाएगा, फ्लड्स आ सकते हैं, लोकल इकोलॉजी तबाह हो सकती है, इरिगेशन पैटर्न्स टूट सकते हैं, रेनफॉल पैटर्न्स टूट सकते हैं, आसपास के फॉरेस्ट एलिमिनेट हो सकते हैं। इस प्रकार की बहुत सी नाना प्रकार की प्रॉब्लम्स हो जाएँगी लॉन्ग टर्म में।
समझ गए? प्लस ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 के अंदर 0.5% की जो लिमिट थी ना पहले कंस्ट्रक्शन और लैंड यूज के ऊपर, मतलब आप 0.5% लैंड के ऊपर ही कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, ये लिमिट भी यहाँ पे हटा दी गई है। अरावली और फॉरेस्ट एशिया जैसे जो टर्म थे ये भी हटा दिए गए। तो कुल मिला के ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 को बहुत ज्यादा आप कह लो इन्वायरमेंटल विरोधी तरीके से बनाया गया है, प्रो डेवलपमेंट बनाया गया है और इसका काफी नुकसान पहुँच सकता है लॉन्ग टर्म में। ठीक है, फिर अगर आप देखो तो the deletion of Aravali from the new draft will facilitate construction of real estate in the Aravalis and destroy the natural ecosystem of the Aravalis in Delhi, Haryana and Rajasthan. समझिए, अरावली को आपने ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 से हटा दिया, मतलब अरावली इज प्रोटेक्टेड नहीं है। तो इसका क्या मतलब है कि अरावली के इलाके में आप बम्पर कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। अब अरावली के इलाके में बम्पर कंस्ट्रक्शन करोगे तो जो नेचुरल इकोसिस्टम अरावली की वजह से दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान में बन रहा है वो टूट जाएगा। यहाँ पे जो क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट और कॉरिडोर्स बन रहे हैं ये डिस्ट्रॉय हो जाएँगे। प्लस ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 के अंदर एनवायरमेंटलिस्ट चाहते थे कि जो 500 मीटर लंबा मंगर बनी सैक्रेड ग्रोव हिल है फरीदाबाद में, इसको आप नो कंस्ट्रक्शन जोन डिक्लेयर करो। ये नो कंस्ट्रक्शन जोन भी डिक्लेयर नहीं हुआ है। ये जो particular Mangar Bani sacred grove hill है, ये एक important interstate wild life corridor है। यहाँ पे लियोपार्ड हाइनास आते हैं। ये Asola wild life sanctuary in Delhi और Damdama lake catchment area in Gurgaon को कनेक्ट करने वाला Mangar Bani sacred grove hill forest को भी यहाँ पे प्रोटेक्ट नहीं किया गया है। प्लस अगर आप डीआरपी ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 के सेक्शन 6.3.3 को देखोगे तो अरावली रेंज और रिवर यमुना के आसपास के जितने भी ग्रीन ट्रेल के इलाके हैं, इनकी इंटरकनेक्टिविटी और ओवरऑल इनके बीच में से रोड वगैरह बनाने के भी प्लान बनाए जा रहे हैं। देखिए अरावली रेंज और यमुना के आसपास के इलाकों में देखिए रोड कनेक्टिविटी कम है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है फॉरेस्ट इलाका है ये, तो यहाँ पे अगर आप रोड वगैरह बनाओगे तो लोकल इकोलॉजी तबाह होगी। नए DRP 2041 में यहाँ पे रोड्स वगैरह भी बन सकती है, ड्राइव कॉरिडोर्स बन सकते हैं। और अगर ड्राइव कॉरिडोर बन गया मतलब मोटराइज ट्रैफिक निकलेगा यहाँ से, मोटराइज ट्रैफिक निकलेगा तो लोकल इकोलॉजी तो वैसे ही तबाह हो जाएगी ना। इसलिए आप देखो तो गुड़गांव के लोग चाहते नहीं कि यहाँ पे ड्राइव कॉरिडोर बने। कुल मिला के ड्राफ्ट रीजनल प्लान 2041 बहुत ही ज्यादा प्रो डेवलपमेंट है, बहुत ही ज्यादा प्रो कॉर्पोरेट है और एनवायरमेंट के लिए खतरा बन सकता है, ऐसा यहाँ पे बोलना है एनवायरमेंटलिस्ट का। GS paper two government policies intervention and issues और GS paper two environment conservation में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है dip in eastern swamp deer population in Kaziranga. भाई ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व है, यहाँ पे ईस्टर्न Swamp deer की जो आबादी है वो कम हुई है। Eastern swamp deer South Asia में एक्सटिंक्ट हो चुका है, केवल काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है। आबादी कितनी कम हुई है? तो 2018 में आबादी थी 907 ईस्टर्न Swamp deer की, और अभी के लिए इनकी आबादी हो गई है 868, 907 से 868। कम क्यों हुई है आबादी? तो भाई 10 और 11 जनवरी को 2019 और 2020 में इस इलाके में फ्लड्स आए थे और इन फ्लड्स के आने के चलते ओवरऑल बहुत सारे यहाँ पे ईस्टर्न Swamp deer मर गए, ऐसा बताया जा रहा है। वैसे तो काजीरंगा नेशनल पार्क फेमस है वन हॉर्न राइनोसेरोस के लिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है ईस्टर्न Swamp deer की। अब आपके दिमाग में एक आइडिया आएगा कि ईस्टर्न Swamp deer सर, तो डियर तो शेर का खाना होता है, लॉयन का खाना होता है, तो जो बड़े-बड़े कार्निवोर है शेर लॉयन जैसे, क्या ये इस डियर को खाते हैं? जी बिल्कुल खाते हैं, लेकिन प्राइमरी खाने वाले डियर ईस्टर्न Swamp deer नहीं है। इस पर्टिकुलर काजीरंगा नेशनल पार्क में बहुत और प्रकार के डियर भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो this eastern swamp deer endemic to Kaziranga, ये प्राइमरी पेयर नहीं, प्राइमरी प्रे मतलब प्राइमरी शिकार नहीं है कार्निवोर्स के, टाइगर वगैरह के प्राइमरी शिकार नहीं है ये। कहां पे? आपका काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर। तो प्राइमरी शिकार कौन है भाई? तो प्राइमरी शिकार है भाई आपके हॉग डियर। ये हॉग डियर भी काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं और ये पैंतीस हजार से चालीस हजार है। बार्किंग डियर भी खाते हैं शेर आपके काजीरंगा के, सांभर, वाटर बफेलोज, राइनोस, इनका शिकार करते हैं शेर। तो शेर के शिकार के लिए डाइवर्सिटी यहाँ पे अच्छी खासी अवेलेबल है काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर। तो काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर ईस्टर्न Swamp deer को शेरों से खतरा नहीं है, ये मैं आपको पहले बता दूं। अच्छा, कुछ अच्छी खबर भी है ईस्टर्न Swamp deer के कंपैरिजन में। ईस्टर्न Swamp deer की जो प्रेवलेंस है ना, वो यहां पे बढ़ गई है। तो पहले ये जो ईस्टर्न Swamp deer थे, ये central Kohora and Bagori ranges of Kaziranga national park में ही पाए जाते थे, लेकिन अब ये eastern swamp deer Orang national park और Laokhowa Burachapori wild life sanctuary तक भी फैल गए। मतलब फैलाव इनकी पॉपुलेशन का ज्यादा है, हाँ पॉपुलेशन थोड़ी सिकुड़ गई है, उसको स्टेबलाइज करने की जरूरत है। अगर हिस्ट्री में देखा जाए तो सबसे ज्यादा आबादी इस ईस्टर्न Swamp deer की कब पाई गई थी? तो 2011 में पाई गई थी 1161। सबसे कम आबादी इस ईस्टर्न Swamp deer की पाई गई थी 1966 में 213। उस समय पे शिकार भी होता था, बड़े बड़े राजे रजवाड़े जाके Swamp deer को मार आते थे, खा लेते थे। इस प्रकार की चीजों को रोका गया है, तो ईस्टर्न Swamp deer की जो आबादी है वो थोड़ी स्टेबलाइज हो गई। अगर मेल फीमेल की बात करें तो कुल मिला के 557 फीमेल्स हैं ईस्टर्न Swamp deer की और 173 मेल्स हैं, और जो बेबीज रिसेंट ईयर में पैदा हुए थे वो 138 पैदा हुए थे। तो कुल मिला के ईस्टर्न Swamp deer की आबादी के रिस्पेक्ट में इतने खतरे की बात नहीं है। प्रॉपर कंजर्वेशन मेजर्स के साथ ईस्टर्न Swamp deer का जो आप कह लो प्रेजेंस है उसको एक्सपेंड किया जा सकता है इन इलाकों में, प्लस इनकी आबादी को भी बढ़ाया जा सकता है। काजीरंगा की बायोडाइवर्सिटी के बारे में कुछ और पॉइंट्स हैं। इस 1300 स्क्वायर किलोमीटर के काजीरंगा नेशनल पार्क में वाटर फाउल स्पेशीज पाई जाती है, लगभग 112 स्पेशीज। अगर आप देखो तो जो चौथा वर्ल्ड वेटलैंड एस्टिमेशन हुआ था 21 से 27 दिसंबर, ओके, इसमें जो total number of water fowl bird species, मतलब वाटर में रहने वाली जो बर्ड स्पेशीज है वो पाई गई है काजीरंगा में 126। पिछले साल जो आप कह लो बर्ड एस्टिमेशन हुआ था उसमें 112 स्पेशीज वाटर बर्ड्स की पाई गई थी काजीरंगा में। इस साल पाई गई 126 स्पेशीज, मतलब नंबर ऑफ स्पेशीज ज्यादा पाई गई। टोटल बर्ड इन्यूमरेटर्स ने बोला है कि 126 स्पेशीज की 66,776 बर्ड्स पाई गई काजीरंगा के अंदर। मतलब बर्ड्स का जो इंसिडेंस है काजीरंगा के अंदर वो बढ़ा है, तो हम बोलेंगे अच्छी न्यूज है ये। जो सबसे ज्यादा स्पेशीज की बर्ड पाई गई वो कौन है? बार हेडेड गूस 16,552 बर्ड्स, फिर नॉर्दर्न पिंटेल 9493, फिर कॉमन टील 5631, फिर फेरुजिनस डक 2236। इन सब की फोटो यहाँ पे आपको नजर आ रही है। वाटरफाउल बर्ड्स इस तरीके की दिखती हैं, बार हेडेड गूस ऐसी दिखती है, हॉग डियर ऐसा दिखता है और ईस्टर्न Swamp deer ऐसा दिखता है। ये hog deer is the main food of tiger in this Kaziranga national park. हालांकि ईस्टर्न Swamp deer अगर पड़ गया शेर के सामने तो बचता ये भी नहीं है। टाइगर को क्या है, टाइगर थोड़ी ना यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन करेगा, उसको तो जिसका मीट सामने दिख जाएगा उसको वो खा लेगा। हाँ, हॉग डियर मेन प्रे तो हो सकता है हॉग डियर का मीट टाइगर को पसंद आता हो, जैसा हमारे इंसानों में भी होता है ना, नहीं यार चिकन खाएंगे चिकन का मीट अच्छा है, नहीं फिश बड़ी सॉफ्ट होती है, नहीं भाई मटन बड़ा हार्ड होता है। तो उस तरीके से टाइगर के भी अपने प्रेफरेंस होंगे कि ये वाला जानवर खाएंगे तो ज्यादा अच्छा मीट लगेगा। जो भी हो भाई, वो टाइगर भैया ही जानते होंगे। जीएस पेपर थ्री बायोडाइवर्सिटी में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है South Asian University remains without president. भाई देखिए, साउथ एशियन यूनिवर्सिटी एक ऐसा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है हायर स्टडीज के लिए जिसको मिलकर बनाया है आठ सार्क नेशंस ने, South Asian Association for Regional Cooperation. आपसे एक सवाल है, नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में, मैंने इंटेंशनली यहाँ पे सार्क के रिस्पेक्ट में इंफॉर्मेशन नहीं जोड़ी है, नीचे बताइए सार्क कब बना, ठीक है, कौन से डिक्लेरेशन के थ्रू बना, किस मोटो से बना, इनिशियल मेंबर्स कितने थे, बाद में कितने आए, ये सब आप सार्क के बारे में थोड़ा रिसर्च करके लिख के बताओ। इस सार्क ने मिलके साउथ एशियन यूनिवर्सिटी बनाई थी और इस साउथ एशियन यूनिवर्सिटी का टॉप मोस्ट ऑफिशियल दो साल से यहां पे नहीं है। इसके टॉप मोस्ट ऑफिशियल को अपॉइंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ministry of external affairs India की, लेकिन अभी के लिए दो साल से यूनिवर्सिटी बिना किसी हेड के काम कर रही है। अगर आप हेड की बात करो साउथ एशियन यूनिवर्सिटी के, तो भैया इसका head is equal to vice chancellor, और साउथ एशियन यूनिवर्सिटी के हेड को अपॉइंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की। साउथ एशियन यूनिवर्सिटी ने अपने एकेडमिक ऑपरेशन शुरू किए थे 2010 में, post graduate courses, doctoral courses, economics में, इंटरनेशनल रिलेशंस में, मैथमेटिक्स में, बायोटेक्नोलॉजी में, सोशियोलॉजी में, ये सब कोर्सेज यहाँ पे चलते हैं साउथ एशियन यूनिवर्सिटी में। है कहाँ पे? तो भाई इसका 100 एकड़ का कैंपस बन रहा है साउथ दिल्ली में, बट अभी बना नहीं है पूरा। तो अभी के लिए टेम्परेरी बेसिस पे चाणक्यपुरी के अकबर भवन से ये इंस्टीट्यूट चल रहा है, ठीक है।
लेकिन अब ऑब्वियस बात है कैंपस इसका बनना चाहिए, कैंपस अभी के लिए नहीं बना है। अच्छा, इस यूनिवर्सिटी की फंक्शनिंग में कुछ और इश्यूज चल रहे हैं। सार्क के जो आठ नेशंस हैं उनके बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं। अब जब अफगानिस्तान में तालिबान का राज आया तो अफगानिस्तान के बच्चों का इंडिया आ पाना थोड़ा मुश्किल हो गया, यहाँ पे इनकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई क्योंकि कुछ बच्चे आपका वापस अफगानिस्तान में फंस गए, वो इंडिया नहीं आ पाए पढ़ने के लिए। फिर आपको पता है कि इंडिया पाकिस्तान के रिश्ते के चलते भी जो सार्क की फंक्शनिंग है वो काफी हद तक इफेक्ट हुई है। तो बहुत हद तक ये जो सार्क की यूनिवर्सिटी बनी है, साउथ एशियन यूनिवर्सिटी, वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पा रही। बट अगर आप पाकिस्तान अफगानिस्तान की पॉलिटिक्स छोड़ भी दो तो भी पोटेंशियल बहुत है सार्क साउथ एशियन यूनिवर्सिटी में, लेकिन ओवरऑल इसका हेड ही नहीं अपॉइंट किया गया पिछले दो सालों में, तो ये काम गड़बड़ है। और इससे इंडिया की एमईए की क्रेडिबिलिटी में सवाल उठ रहा है, चूंकि ministry of external affairs India की रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसके हेड को अपॉइंट करना। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है Supreme Court ask Maharashtra to submit data on OBC to commission. देखिए दिसंबर 2021 के लगभग की न्यूज है। महाराष्ट्र में होने वाले थे पंचायत इलेक्शन और इन पंचायत इलेक्शन में 27 परसेंट सीटें भाई ओबीसी के लिए रिजर्व थी। अब इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट में केस चला गया। सुप्रीम कोर्ट में यह केस चला गया कि ठीक है भाई, आप एससी एसटी को रिजर्वेशन दे रहे हो तो ठीक है, आप भाई ओबीसी को रिजर्वेशन दे रहे हो पंचायत इलेक्शन में, तो केस पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र गवर्नमेंट से बोला कि देखिए भाई, अगर आप इलेक्शंस में रिजर्वेशन दे रहे हो तो आपको ट्रिपल टेस्ट को यहां पे कंप्लीट करना पड़ेगा। अब सबका दिमाग घुमा, ये ट्रिपल टेस्ट क्या है? तो ट्रिपल टेस्ट ये है कि पहले बात तो आपको एक कमीशन सेटअप करना पड़ेगा, उसके बेसिस पे एक एम्पेरिकल इंक्वायरी करनी पड़ेगी और यह बताना पड़ेगा कि क्या लोकल बॉडीज में बैकवर्डनेस है और क्या लोकल बॉडीज में रिजर्वेशन जस्टिफाइड है, और अगर जस्टिफाइड है तो कितना परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए, और total reservation SC ST OBC का मिला के 50 परसेंट से ज्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। ये तीन यहां पे कंडीशंस लगा दी सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र की सरकार के ऊपर। इस रिस्पेक्ट में रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र की सरकार को बोला है कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हो पंचायत इलेक्शन में तो किसी डाटा के बेसिस पे दे रहे होगे, तो वो जो डाटा है वो तुम हैंडल करो महाराष्ट्र की स्टेट बैकवर्ड क्लास कमीशन को, और महाराष्ट्र की स्टेट बैकवर्ड क्लास कमीशन दो हफ्ते में राज्य की सरकार को एक रिपोर्ट सबमिट करेगी और इस रिपोर्ट में प्रॉपर तरीके से यह बताया जाएगा कि महाराष्ट्र के लोकल पंचायत इलेक्शन के लिए जो रिजर्वेशन दिया जा रहा है ओबीसी को वो सही है या नहीं सही है। और जब तक इस प्रकार का ये कमीशन ये कह नहीं देता कि नहीं भाई ये जो ओबीसी को रिजर्वेशन दिया जा रहा है ये सही है, तब तक 27 परसेंट ओबीसी जो सीट्स रिजर्व की गई थी पंचायत इलेक्शन में ओबीसी के लिए वो जनरल कैटेगरी के पास ही जाएंगी। तो ये पूरा का पूरा यहां पे मुद्दा है। महाराष्ट्र की सरकार पंचायत इलेक्शन में 27 परसेंट सीटें ओबीसी के लिए रिजर्व करना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है जब तक तुम ट्रिपल टेस्ट कंप्लीट नहीं करोगे तब तक जनरल ही कैंडिडेट्स यहां पे कंपीट करेंगे, ओबीसी के लिए तुम पंचायत इलेक्शन में रिजर्वेशन नहीं कर सकते। तो यहां पे प्ले में कौन आ गया है? State backward classes commission of Maharashtra. Let's see कि state backward classes commission of Maharashtra की रिपोर्ट क्या बोलती है। GS paper one population and associated issues में न्यूज आपको काम आएगी। Next news, Taliban seeks Muslim nations recognition. Taliban के प्राइम मिनिस्टर ने सारे मुस्लिम नेशन से बोला है कि भाई हमें ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करो, हमें इस समय पे मदद की जरूरत है, इकोनॉमिक कोलैप्स है, अफगानिस्तान के अंदर लोग मर रहे हैं, तो हमें रिकॉग्निशन दो। अब तालिबान को रिकॉग्निशन क्यों नहीं दिया जा रहा? क्योंकि तालिबान ह्यूमन राइट्स एब्यूजेस के लिए फेमस है। अभी भी जब तालिबान आया है तो इस्लामिक शरिया इन्होंने इंप्लीमेंट किया है, लड़कियों को और वुमेन को गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट में जगह नहीं मिली है, स्कूलों के दरवाजे बंद हो गए हैं छोटी लड़कियों के लिए। और इसी नॉन डेमोक्रेटिक कैरेक्टर के लिए और ओवरऑल अपने ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड के लिए दुनिया तालिबान की सरकार को रिकॉग्नाइज नहीं कर रही है। बहुत सारी इंटरनेशनल एड तालिबान में बंद हो गई है। Billions of dollars of Afghanistan government's assets have been frozen in European Union and United States. बहुत हद तक अफगानिस्तान के लोग सरकार यूएस से आई हुई एड और यूरोपियन यूनियन से आई हुई एड, इंडिया से आई हुई एड के ऊपर डिपेंडेंट थे। एड बंद हो चुकी है, जॉब्स खत्म हो चुकी हैं, लड़कियों को जॉब से निकाल दिया गया है, ज्यादातर सिविल सर्वेंट जो अभी अफगानिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं उनको नौकरियां नहीं मिली हैं। थर्ड क्वार्टर ऑफ 2021 तक अफगानिस्तान के अंदर 5 लाख नौकरियां जा चुकी हैं, ये बोलना इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का, और 2022 के आधे तक 9 लाख नौकरियां चली जाएंगी। हालांकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पिछले महीने एक रेजोल्यूशन पास हुआ था कि भाई ओवरऑल कुछ पैसा भेजो एड में अफगानिस्तान में, लेकिन ये पैसा अफगानिस्तान के अंदर काम करने वाले एनजीओ के पास जाएगा, तालिबान के पास नहीं जाएगा। ठीक है, अफगानिस्तान में विंटर शुरू हो चुकी है और आपको पता होना चाहिए अफगानिस्तान की विंटर्स बहुत हार्श होती है, तो इस समय पे सच में लोगों को जरूरत है। अब कितनी मदद पहुंच पाती है तालिबान अपने स्टांस को कितना न्यूट्रलाइज करता है, ये सब देखने वाली बात है। GS paper two international news में आपको ये न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है India and Denmark agree to work together on green fuels. तो भैया इंडिया और डेनमार्क ने मिलके ये बोला है कि हम ज्वाइंट रिसर्च और डेवलपमेंट करेंगे ग्रीन फ्यूल्स के ऊपर, जिसमें ग्रीन हाइड्रोजन को इंपॉर्टेंस दी जाएगी। ऐसा बात हुई है 14 जनवरी 2022 को joint science and technical committee है ना जो आपकी इंडिया डेनमार्क की, उसने मिलकर ये सब बातें की हैं। ज्वाइंट कमेटी ने डिस्कस की है national strategic priorities and development in science, technology, innovation, ताकि भाई फ्यूचर में ग्रीन सॉल्यूशंस ढूंढे जा सकें, ग्रीन रिसर्च पे, टेक्नोलॉजी पे, इनोवेशन पे इन्वेस्टमेंट किए जा सके। अच्छी अच्छी बात है। ठीक है, तो ये जो joint science and technology committee है इसने बायलेटरल कोलैबोरेशन की बात की है, mission driven research, innovation, technology development, green, green climate transition, energy, waste water, food, इन सब चीजों के ऊपर बातचीत हुई है। और ये जो प्लान अडॉप्ट किया गया है ना, green strategic partnership action plan 2020 से 2025, इस प्लान को इंप्लीमेंट करवाने में जो joint science and technology committee India Denmark की, इसका एक बहुत बड़ा रोल है। ठीक है, और इसका एम्बिट कितना है तो ये मैंने आपको बता दिया, चाहे एनर्जी का फील्ड हो, साइंस का फील्ड हो, टेक्नोलॉजी का फील्ड हो, इनोवेशन का फील्ड हो, साइबर फिजिकल सिस्टम्स हो, बायो रिसोर्सेज हो, एग्रीकल्चर हो, एनर्जी रिसर्च हो, हर जगह पे ये कमेटी मिलकर काम करेगी। हाइड्रोजन की बात की जाए तो hydrogen definitely cleaner alternative fuel है। हाइड्रोजन के बहुत से टाइप सुनते रहते होंगे आप, मैंने पहले पढ़ाए भी हैं, green hydrogen, brown hydrogen, grey hydrogen, blue hydrogen. किसी को भी मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मार दो, आपको वीडियोस मिल जाएगी। ग्रीन हाइड्रोजन क्या है? तो पानी H2O को आप हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ दो और इसके लिए जो इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करो वो सोलर पावर से आई हो या विंड पावर से आई हो, तो वो होगी ग्रीन हाइड्रोजन। अब यही हाइड्रोजन आप तैयार करो उस एनर्जी से जो कि कोल को जला के आई हो, तो वो हो जाएगी ब्राउन हाइड्रोजन। फिर अगर हाइड्रोजन नेचुरल गैस से तैयार की गई है, तो नेचुरल गैस से तैयार की गई तो थोड़े बहुत एमिशंस होंगे, तो उसको बोला जाएगा ग्रे हाइड्रोजन। और नेचुरल गैस से तैयार की गई हाइड्रोजन ब्लू हाइड्रोजन तब कहलाएगी जब कार्बन जो एमिशन हो रहा है नेचुरल गैस के इस्तेमाल से, उसको आप कार्बन कैप्चर और स्टोरेज से न्यूट्रलाइज कर दो तो वो ब्लू हाइड्रोजन। मतलब ब्लू हाइड्रोजन ग्रे हाइड्रोजन से थोड़ी बेटर है एनवायरमेंटली, बट सबसे बेस्ट है आपकी green hydrogen. GS paper three international relation, तो जीएस पेपर फोर आप सॉरी जीएस पेपर थ्री एनर्जी में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. Video थोड़ी लंबी हो गई है बट इन्फॉर्मेशन थोड़ी ज्यादा थी। आई होप आपको मजा आया हो आज की वीडियो सुन के। आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, शेयर करने से मदद मिलती है। अब 40 मिनट से आपके सामने बोल रहा हूं तो अगर ज्यादा लोग लेक्चर्स देखेंगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है ना। और इन्फॉर्मेशन तो एक ऐसी चीज है कि जितने ज्यादा लोगों के पास जाएगी और आप जितने ज्यादा लोगों को दोगे उतना ही वो इन्फॉर्मेशन बढ़ेगी, उतना ही आपकी नॉलेज बढ़ेगी। So thank you for watching friends. और अगर इससे एक्स्ट्रा कुछ कर सकते हैं तो ज्वाइन बटन दबा सकते हैं। Have a great day, good.